हेलो गाइज, आपका Yash Mathematics Pathshala में स्वागत करता हूं। जैसा कि आपको पता है UP पीजीटी 2013 का क्वेश्चन पेपर का solution चल रहा है, जिसके अभी तक मैंने आपको 105 क्वेश्चन सॉल्व करा दिए हैं जो प्रीवियस वीडियो में अपलोड किए जा चुके हैं। तो कृपया करके आप उन क्वेश्चंस को देख लीजिए, ठीक है, फिर आपको आगे की वीडियो अच्छे से प्रॉपरली समझ में आएगी। तो गाइए गाइस शुरू करते हैं 106 क्वेश्चन। यहाँ पे आपको यू दे रखा है दिस, अब यहाँ से टेन इनवर्स इधर ले आओगे तो टेन you equal to ये हो जाएगा, और ये बाई यूलर्स थ्योरम ये इसका फॉर्मूला, ये अल्फा दे रखा है, यहाँ यू होगा तो ये इसका क्या हो जाता है, यूलर्स थ्योरम से फार्मूला हो जाता है। जितने डिग्री का बनता है वो साथ में आ जाता है। तो यहाँ से डिग्री देखिए गाइज, ऊपर तीन दे रखा है, नीचे दो एक दे रखा है, ठीक है। तो तीन में से एक घटेगा तो कितना बचेगा, दो बचेगा, तो टू टेन यू आ जाएगा। तो जितना होता है वो आगे आ जाता है नंबर ये, और साथ में उसका टेन यू जो भी फंक्शन चल रहा है वो आ जाएगा, तो ये साथ में आ जाएगा टेन यू. अब आप गाइज इसको देख लीजिए, जो टेन यू होगा, टेन यू, टेन यू का आपको क्या करना है, डेरिवेटिव निकालना है एक्स के रिस्पेक्ट में। तो टेन का पहले कितना हो जाएगा, सेक स्क्वायर यू हो जाएगा, और यू का कितना हो जाएगा, डी you over कितना हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा, ठीक है गाइज। ऐसे ही दूसरे के साथ भी हो जाएगा, यहाँ पे बाई हो जाएगा। तो जो सेक स्क्वायर यू होगा वो दोनों के साथ क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा, तो इसलिए कॉमन करने के बाद वो दूसरी साइड के नीचे आ जाएगा गाइज, ठीक है। जैसे ही नीचे आएगा तो इसको हम सॉल्व कर लेंगे, तो ये कितना बन गया, two sine sine two u बन जाएगा। This is the correct answer. Next question देख लीजिए, ये आपको तीन वेक्टर्स दे रखे हैं, कैसे समतलीय, समतलीय का मतलब एक प्लेन में है, कोप्लेनर दे रखे हैं। तो कोप्लेनर के लिए क्या करते हैं, इसका हम डिटर्मिनेंट इक्वल टू क्या कर देंगे, जीरो। तो सभी वेक्टर्स के कोएफिशिएंट लिख लीजिए, इसके डिटर्मिनेंट को जीरो, और इस डिटर्मिनेंट को आप जैसे ही सॉल्व करेंगे तो एम की वैल्यू आपको फाइंड हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं गाइज 108। इसमें आपको y equal to ई की power a sine inverse x का डिफरेंशियल इक्वेशन निकालना है, अर्थात इसका दो बार क्या करना है, डेरिवेटिव करना है, ठीक है। ये चार ऑप्शन दे रखे, देख लीजिए गाइज अच्छे से। तो y equal to ये जो दे रखा है ये, तो पहले इसका एक बार डेरिवेटिव किया क्योंकि e की पावर x का e की पावर x हो जाता है। अब जो x है वहां पे लिखा a sine inverse x, तो a आ जाएगा साइन इनवर्स x का, ये हो गया गाइस, ठीक है। अब इसकी जगह कितना हो जाएगा, बाई इक्वेशन वन से, तो ये बाई आ चुका है, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई से इधर पहुंचा दीजिए, ये आ गया। अब दोनों साइडों में क्या करना है गाइस, इसका स्क्वायरिंग करना है। अब दोनों साइडों में स्क्वायरिंग कर लिया तो आपकी इक्वेशन ये आ चुकी है। अब इसका फिर से क्या करना है, डिफ्रेंशिएशन करना है नेक्स्ट लाइन में। तो फर्स्ट को छोड़ दिया, ये आ गया। सेकंड का कर लिया टू बाई डैश के स्क्वायर का, तो पहले कितना आ जाएगा टू बाई डैश, और फिर दोबारा बाई डैश का करेंगे तो बाई डबल डैश हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पे अब फर्स्ट का किया, वन का जीरो, एक्स स्क्वायर का माइनस टू एक्स हो जाएगा, और साथ में कितना हो जाएगा बाई डैश स्क्वायर हो गया, ये आ चुका गाइज। और इधर ए स्क्वायर बाई स्क्वायर का टू बाई और बाई का बाई डैश हो जाएगा, तो ये आ गया। अब इसमें देख रहे हैं गाइज टू बाई डैश क्या है, सभी में कॉमन है, तो इससे डिवाइड कर देंगे, बचा हुआ जो आर एच एस में पार्ट है उसको एल एच एस में ले आएंगे और ये इसका आंसर हो जाएगा गाइज, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं 109।
ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, तो गाइज इस क्वेश्चन का आप लोग आंसर याद कर लें, जिससे कि क्या होगा जब भी एक पेपर में आएगा तो आपको बहुत ही कम टाइम में इसका सोल्यूशन मतलब टिक कर सकते हैं। बाकी मैं इसका सोल्यूशन तो कराऊंगा आपको भी। तो देख लीजिए ए दे रखा है और इसकी वैल्यू निकालना है आपको, ठीक है गाइज। तो सबसे पहले करना क्या है, ये दे रखा है आपको, ठीक है। तो इसमें क्या करो, जो इक्वेशन फर्स्ट दे रखी है उसमें दोनों तरफ आप एक्स से मल्टीप्लाई कर लो। एक्स से मल्टीप्लाई कर लिया इसके तो ये आ चुका है। एक्स से मल्टीप्लाई करने के बाद जीरो टू वन इंटीग्रेट कर लो। इंटीग्रेट क्यों करना पड़ा, आप देख रहे हो सी नॉट मतलब सी जीरो जो है उसके अपॉन में टू लिखा हुआ है, और यहाँ पे सी के जीरो के साथ में कितना आ चुका है, एक्स आ चुका है। तो एक्स का करेंगे एक्स स्क्वायर अपॉन टू हो जाएगा, उसके बाद लिमिट लगा देंगे तो आर एच एस, तो ये जो बना है वो आपका एल एच एस क्लियर हो गया, इसको तो अब टच नहीं करना है। अब करना है आपका जो इधर एल एच एस दिख रहा है ये वाला, ठीक है गाइज, इसको जूम करके देख लीजिए, ये जो दिख रहा है, ठीक है, ये वाला। अब इसमें वन प्लस एक्स को टी मान लिया गाइज, ठीक है, तो d x equal to d t, limit change कर लिया, एक्स जीरो पे t equal to one, x one पे टी इक्वल टू कितना आ गया, टू आ गया। अब इसको यहाँ पे लगा दीजिए, ठीक है, तो ये बन चुका है। अब यहाँ टी की पावर एन से मल्टीप्लाई कर ली, इसका इंटीग्रेशन किया, इंटीग्रेशन करने के बाद वन टू टू लिमिट लगा के इसको सॉल्व कर लेंगे, वन टू टू लिमिट लगा के इसको सॉल्व कर लिया, एलसीएम लगा के, तो ये इसका आंसर आ गया, ठीक है गाइज। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में लिखा है let R be the set of real numbers, R be the set of real number, a belongs to R, मतलब ए रिलेशन बी दे रखा है, a relation B if and only if, ये कब ट्रू होगा, जब ए माइनस बी का जो मोड है वो क्या होना चाहिए, less greater than equal to half होना चाहिए गाइस, ठीक है। तो यहाँ देखिए आप, ठीक है, अब यहाँ पे ये देखिए, ठीक, क्या करना, डिफाइन करना है, तो क्या होगा, ये होगा, ये होगा, ये ये चार ऑप्शन दे रखे हैं, तो चार ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो आप गाइस इसको क्वेश्चन को देखिए, पहले से रिफ्लेक्सिव स्टार्ट करना है। रिफ्लेक्सिव में दोनों एलिमेंट क्या लिए जाते हैं, सेम लिए जाते हैं, तो बी की जगह भी क्या कर लेंगे गाइज, ए लगा देंगे, तो ए माइनस ए क्या हो गया, जीरो, जीरो कभी हाफ से बड़ा नहीं हो सकता, तो रिफ्लेक्सिव तो नहीं हो सकता, गलत हो गया। अब देखते हैं सिमेट्रिक, ए माइनस बी का मॉड अगर ग्रेटर देन हाफ है तो बी माइनस ए का भी जो मोड होगा वो भी क्या होगा, क्योंकि इसमें माइनस तो आएगा नहीं, बस माइनस का ही डिफरेंस आना, तो दोनों प्लस, तो ये वाला करेक्ट हो गया, ठीक है। अब ट्रांजिटिव देख लेते हैं गाइज, ट्रांजिटिव में ए रिलेशन बी करेक्ट होगा, बी रिलेशन सी करेक्ट होगा। अब ए और बी के बीच का डिफरेंस अगर ये है तो बी और सी के बीच का डिफरेंस ये है, तो ए और सी के बीच का डिफरेंस क्या होगा, ज़्यादा होगा, ठीक है, हो सकता है वो कम हो। तो यहाँ से क्या करेंगे, तो जो ये डिफरेंस है ये हम एग्जैक्टली क्लियर नहीं बोल सकते कि सही होगा या गलत होगा, तो इसलिए ये वाला क्वेश्चन रॉन्ग कर देंगे, तो ओनली सिमेट्रिक होगा, बाकी सारे गलत हो जाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, distance from the centre of the gravity of a thin ठीक है, semi circular shell of radius A, इसकी जो सी जी होगी वो कहाँ पे लाइज कर रही है आप खुद से देखिए गाइज। ये आपको एक क्या है सेमी दे रखा है, ये यहाँ से यहाँ तक इसकी रेडियस हो जाएगी और वो यहीं पे तो सी जी इसके हाफ पॉइंट पे लाइज करेगी, तो यहाँ से यहाँ तक हाफ कितना हो जाएगा ए बाई टू, तो इसकी कहाँ पे लाइज करेगी ए बाई टू पॉइंट पे लाइज करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, ये आपको पैराबोला दे रखा है, इसका क्वेश्चन का आंसर मैं सॉल्व नहीं कराऊंगा, आप खुद से कर लेना क्योंकि कई बार क्वेश्चन हो चुका है। तो इसका आंसर जैसे ही पैराबोला देखा तो sixteen upon three A square लगा देना है आपको आंखें मीच के, ठीक है। और सोल्यूशन आप देख लीजिए, मैं यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ, ठीक है गाइज, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या वीडियो को पॉज करके नोट कर लीजिए। अगला क्वेश्चन बहुत ही आसान दे रखा है आपको, इलिप्स की सॉरी इक्वेशन स्फीयर की पता होनी चाहिए, क्या होता है x square plus y square plus z square plus two u x plus two b y plus two w z और प्लस का डी इक्वल टू कितना हो जाता है जीरो। तो यहाँ से कंपेयरिंग करके यू बी डब्ल्यू और डी निकाल लेंगे, इस इक्वेशन में लगा दीजिए, तो ये आपकी क्या हो जाएगी रेडियस हो जाएगी। Next question 113, find the solution of differential equation y equal to x p square minus y p plus a equal to zero. ठीक है गाइज, तो आपने इसमें एक चीज़ देखी होगी जो क्लेरेट्स फॉर्म होती है, पहले उसको ध्यान रखिए। Y equal to p x plus function of p, तो इस क्वेश्चन को इसी फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो बाई पी को दूसरी साइड ले जाएंगे, प्लस हो जाएगा, बचा हुआ इधर ही रहने दीजिए। फिर यहाँ पे पी से डिवाइड कर दो तो ये क्लेरेट्स फॉर्म की तरह बन गई, ये और ये दोनों एक ही फॉर्म है। ओके गाइज, तो यहाँ से पी की जगह सी पुट कर दीजिए, बाद में क्रॉस मल्टीप्लाई करके इसको सॉल्व कर लीजिए और आपका आंसर मैच हो जाएगा। Next question y equal to ये दे रखा है साइन इनवर्स एक्स, आपको पता है साइन इनवर्स जो साइन होता है वो माइनस वन टू वन के बीच में बिलोंग करता है, तो साइन इनवर्स एक्स जो हो जाएगा वो माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू के बीच में क्या करेगा बिलोंग करेगा, क्योंकि अगर जैसी पाई बाई टू माइनस लगाएंगे तो माइनस वन और ये लगाएंगे तो वन, तो फिर से कहाँ आ गया माइनस वन और वन बीच में। अगला क्वेश्चन 116 बहुत ही अच्छा क्वेश्चन दे रखा है। जो भी प्रोजेक्टाइल मोशन होता है ना गाइज, प्रोजेक्टाइल मोशन हमेशा कैसा होता है पैराबोलिक होता है, तो पैराबोलिक ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 117, 117 में आपको तीन इक्वेशंस दे रखी हैं। पहली इक्वेशन है three x minus y plus lambda z equal to one. अब ये तीनों इक्वेशन का सोल्यूशन होगा कब होगा, तीनों इक्वेशनों का सोल्यूशन कब होगा, यहाँ पे देखिए गाइज, ये जो फर्स्ट वाला ये यहाँ से यहाँ तक बना वो ए मैट्रिक्स है। अब डॉटेड लगा के जो नंबर लिखा उन दोनों को लिखेंगे तो वो बी बन जाएगी, ठीक है। तो ये आर्गुमेंटेड मैट्रिक्स होती है। ए और बी की रैंक अगर इक्वल, सॉरी ए और ए बी दोनों की रैंक अगर इक्वल है, एक ए और ये दूसरा ए बी, अगर दोनों की रैंक इक्वल है तो सोल्यूशन होगा।
अगर दोनों की रैंक इक्वल है और नंबर ऑफ अननोन्स के इक्वल है तो ओनली वन सोल्यूशन होगा। दोनों की रैंक इक्वल है बट नंबर ऑफ अननोन से लेस है तो इनफाइनाइट सोल्यूशन होंगे, बट दोनों की रैंक अगर इक्वल नहीं है तो वहाँ पे कोई भी सोल्यूशन नहीं होगा। तो सिंपली सबसे पहले इसको आर थ्री को आर वन में कन्वर्ट कर दो, मतलब इंटरचेंज कर लो जिससे बना जाए। अब जो बनाया है यहाँ पे इससे दो से मल्टीप्लाई करके सेकंड को माइनस करेंगे, दो तीन से मल्टीप्लाई करके थर्ड को माइनस करेंगे, तो दो जीरो मिल गए आपके लिए, ठीक है गाइज। उसके बाद जो are to है उसको थ्री से डिवाइड कर दो, माइनस थ्री से डिवाइड कर दिया तभी वन मिल गया। अब वन से सेवन से मल्टीप्लाई करके इसको थर्ड के साथ ऐड कर दो तभी ये एक जीरो और मिल गया गाइज, ठीक है। अब ये जो जीरो मिला, अब आप ए को देखिए केवल, अब ए वाले में अगर ये जीरो हो गया तो बाई इक्वलन फॉर्म से ए की रैंक एक रो पूरी जीरो हो गई तो रैंक दो बचेगी। अब अभी ए की रैंक ए बी की आर्गुमेंटेड की देखिए आप, यहाँ पे सिक्सटीन अपॉन थ्री ये कभी जीरो नहीं हो सकता, तो ए बी की रैंक तो कभी तीन से कम नहीं हो सकती। बट अगर लेमडा की वैल्यू ऐसी रख दी जाए जिससे ये वैल्यू जीरो हो जाए तो वहाँ पे ए की रैंक ज़रूर जीरो हो जाएगी। अब दोनों की रैंक अलग अलग तो वहाँ पे सोल्यूशन तो नहीं होगा। तो ये जो वैल्यू है ना, ये ये value not equal to zero होना चाहिए। तो यहाँ से लेमडा सॉल्व कर लो, लेमडा आ जाएगा माइनस सेवन बाई टू, अगर रख दें तो ये जीरो नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, ये तो आप अच्छे से देख सकते हैं। फर्स्ट ऑप्शन गलत हो जाएगा, सेकंड भी गलत हो जाएगा, आप समझ रहे होगे क्यों, थर्ड वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसके दो ऑप्शन गलत और एक ऑप्शन सही। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए गाइज, टू की पावर माइनस आई के मुख्य मान का वास्तविक मान पूछा है। मुख्य मान मतलब प्रिंसिपल वैल्यू गाइज, और वास्तविक का मतलब रियल पार्ट। तो टू को टू प्लस जीरो आई की पावर आई लिख दिया, ठीक है। ये अब यहाँ पे एक फार्मूला होता है ए की पावर जेड, ए की पावर जेड का फार्मूला होता है ई की पावर जेड और जेड के साथ में लिखा जाता है लॉग ए। तो इस फार्मूले का यूज कर लो गाइज। तो ए की जगह कितना हो चुका है ये, और ई जेड की जगह कितना हो चुका माइनस का आई, तो वो ई की पावर ए, ई की पावर जेड लॉग ए बना दिया, ठीक है। तो ये अब टू प्लस जीरो आई का मतलब वो लॉग टू हो गया। अब ई की पावर आई थीटा का माइनस का फॉर्मूला पता है, cos theta minus i sine theta, और थीटा की जगह लॉग टू है, इसको ओपन कर दीजिए, ठीक है। तो ये जो पार्ट होगा कॉस लॉग टू, ये इसका रियल पार्ट हो जाएगा गाइस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, ये आपको क्वेश्चन दे रखा गाइस, पढ़ लीजिए। ये और ये, इसकी वैल्यू आपसे पूछी है और ये चार ऑप्शन में कौन से ऑप्शन करेक्ट होंगे, ठीक है। तो आप यहाँ से देखिए गाइज, ये x दे रखा है, ऐसी सेम बाई बनाएंगे तो x की जगह कितना आ जाएगा बाई, तो पहले ये बना लिया, ठीक है, x अपॉन बाई तो लॉग में माइनस में आ जाता है। अब ये वाला है एफ एक्स, ये आपके सामने हो गया, ठीक है guys. F into x y, जब किसमें होंगे, मल्टीप्लाई में होंगे तो प्लस में आ जाएंगे। अब ये सभी बना लिए, अब इनको सॉल्व कर लो, ठीक है गाइज। इसको यहाँ से सॉल्व करना स्टार्ट किया, ये cos C plus cos D बन गया, तो cos C plus cos D का फॉर्मूला लगा दिया, two cos C plus D upon two into होगा गाइज यहाँ पे, ठीक है, इक्वल नहीं, कॉस सी माइनस डी, तो यहाँ से पहले से कट गया बाई से by two x upon two, तो लॉग एक्स बच गया, यहाँ से कट गया एक्स से एक्स, तो टू बाई अपॉन टू, तो लॉग वाई बच गया, ये आ गया, और यही आपका टू एफ एक्स बाई का हो गया, तो ये आंसर आपका करेक्ट हो गया गाइस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 121, कोई पार्टिकल है जो 36 से 45 डिग्री के कोण पर की दिशा में यू वेग से प्रक्षेपित किया जाता है, तो कितने समय बाद वह क्या हो जाएगा, लंबवत दिशा के गतिशील हो जाएगा। देख लीजिए गाइज, ये क्वेश्चन दे रखा है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये काम आपको पार्टिकल है ये वाला, ठीक है गाइज। लेट पार्टिकल कहाँ से स्टार्ट किया, ए से स्टार्ट किया है, ठीक है, और कहाँ तक पहुँचा, बी तक पहुँचा है, और उस समय उसका वो कैसा हो गया था, perpendicular velocity at that point कितनी हो गई, बी। मतलब ए से चला था तो वहाँ पे वेलोसिटी किससे चला था, you velocity से चला था, और बी पे पहुँचते पहुँचते वो कैसा हो गया, परपेंडिकुलर हो गया, और वहाँ पे वेलोसिटी कितनी हो गई, बी हो गई, ठीक है गाइज। अब देख लीजिए इसको, पहले हम हॉरिजेंटल वेलोसिटी निकालेंगे, बी कैसी वेलोसिटी है, वर्टिकल वेलोसिटी है, ठीक है गाइज। तो you horizontal तो इधर यू आ चुका है, और यहाँ पे जब निकालेंगे बी, इसकी हॉरिजेंटल का बी में निकालेंगे तो जैसे ये बी है और हमें निकालना हॉरिजेंटल निकालना है, ये कोई आपकी बी दे रखी है, ठीक है, तो इसका इस डायरेक्शन में अगर आएंगे तो कितना हो जाएगा, 90 माइनस थीटा हो जाएगा, क्योंकि ऊपर से थीटा बना रही है, तो ये कितना हो जाएगा, B equal to B cos 90 minus theta, cos 90 minus theta कितना हो जाएगा, साइन थीटा, तो B equal to U cos theta upon sine theta हो जाएगा गाइस, ठीक है। अब ये वर्टिकल कंपोनेंट निकाल लीजिए, तो वर्टिकल कंपोनेंट जब निकालोगे गाइस तो ये मतलब B equal to U plus, आपने फार्मूला पढ़ा था B equal to U plus G T, इस फार्मूले का यूज कर दीजिए गाइस, तो ये लग जाएगा, क्योंकि ऊपर जा रहे हो नीचे से, तो कैसा हो जाएगा, ये निगेटिव में आ जाएगा, ठीक है। सॉरी ये तो पहले निगेटिव दे रखा था, अब इसको सॉल्व करोगे जब इसको, यहाँ भी निगेटिव होगा गाइज, ये वाली लाइन जो होगी वो कैसी होगी, निगेटिव होगी यहाँ पे, ठीक है, तो माइनस you sine theta. अब ये सॉल्व करेंगे तो टी इक्वल टू ये आ जाएगा, यही आपका टाइम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक group is necessarily abelian if, उसमें नंबर ऑफ एलिमेंट कितने होने चाहिए, 4, तो वो नेसेसरली अबेलियन हो जाएगा, ठीक है। 123 क्वेश्चन देख लीजिए गाइज, ये लिखा है limit x tends to zero tan x upon x की power one by x square is equal to, तो चार ऑप्शन दे रखे हैं, कौन सा करेक्ट होगा, तो पहले तो ये लिखा हुआ गाइज, ठीक है, इसमें दोनों तरफ क्या कर लो, लॉग पावर आ जाएगी आगे, तो ऊपर क्या करना है गाइज, आपको टेन एक्स का फार्मूला ओपन कर देना है, कर दिया, अपॉन में एक्स है, एक्स कॉमन लेके कट कर दिया, तो ये वन और ये बचा हुआ पूरा एक्स, तो लॉग वन प्लस एक्स का फार्मूला ओपन कर देंगे अब, तो ये guys log one plus x का वन को छोड़ के पूरा एक्स था एक्स और ये एक्स स्क्वायर अपॉन टू हो चुका है। अब यहाँ पे देखिए गाइज ये तो वन अपॉन एक्स पहले ही चल रहा था, तो एक्स स्क्वायर के कितने कोएफिशिएंट मिले, यहाँ से वन बाई थ्री और यहाँ से मिलेगा इसका स्क्वायर चल रहा है तो स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से तो कुछ मिलने वाला नहीं है आपको क्योंकि यहाँ से होल स्क्वायर लगा वो सब पावर क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी। तो एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट केवल एक ही मिलेगा। एक्स की पावर फोर का देखो दो पॉइंट पंद्रह यहाँ से है और यहाँ से आ जाएगा गाइस कितना हो जाएगा एक बटे नौ और दो पहले तो ये अठारह हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है। उससे हमें मतलब नहीं है, ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक्स स्क्वायर से अंदर मल्टीप्लाई कर लो तो यहाँ पे ओनली वन बाई थ्री, बाकी सब में एक्स चलेगा, फिर एक्स की जगह जीरो लगा देंगे तो आगे के सारे टर्म कैसे हो जाएंगे जीरो, और ये वाला टर्म कितना हो जाएगा वन बाई थ्री हो जाएगा। अब इधर लॉग बाई चल रहा है, ठीक है, तो बाई इक्वल टू ई की पावर कितना हो जाएगा गाइज वन बाई थ्री हो जाएगा। ओके गाइज आगे क्वेश्चन देख लीजिए one twenty four set of total integers. तो सेट ऑफ टोटल इंटीजर जो होता है वो एडिटिव होता है, बट मल्टीप्लाइकेटिव क्यों नहीं होता, क्योंकि एडिटिव में क्या होता है जीरो भी आ जाता है, सॉरी इंटीजर्स में आपका जीरो भी आ जाएगा। अब जीरो जब आ जाएगा, ठीक है, तो जो वो होगा वो इसमें नहीं आएगा, मल्टीप्लाई में जीरो नहीं होगा, ठीक है, तो इसलिए वो क्या होगा एडिटिव होगा, मल्टीप्लाइकेटिव नहीं होगा गाइस, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। इसी सेंट्रिसिटी निकालना है आपको हाइपरबोला की, तो पहले हाइपरबोला को स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं। स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे वन ऐड कर लिया था गाइस ये, और यहाँ पे वन माइनस कर दिया, ये एक्स माइनस वन का होल स्क्वायर बन गया। वन को दो अपोजिट साइड पहुंचा दीजिए, फोर बाई स्क्वायर, जो फोर बाई है इसको वन बाई इसको इस तरह से लिख लीजिए। तो इसकी कंपेयरिंग स्टैंडर्ड पैराबोला बन गया। ए स्क्वायर कितना हो गया गाइज वन हो गया, और बी स्क्वायर कितना हो गया वन बाई फोर हो गया। ये इसका रिलेशन लगा दीजिए ए और बी में, ए बी और ई में, तो यहाँ से ई मिल जाएगा आपको, कितना आया E square five upon four, तो ई कितना हो जाएगा under root five upon two is the correct answer. तो गाइज आपको यूपीटी जो pgt 2013 का क्वेश्चन पेपर चल रहा था आज कम्प्लीटली सॉल्व हो चुका है। गाइज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके ही जाएं और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, और प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें, और अपने कोई डाउट्स हों तो वो कमेंट में भेजें। बाकी मेरे whatsapp group पे भी भेज सकते हैं, ठीक है, telegram link को भी ज्वाइन कर लें। तो सही, thank you, thank you for watching this video.